नमस्ते, वेलकम टू आईटी किचिन याम्स, आज हम बनाएंगे सर्दियों के मौसम में सबकी फेवरिट गाजर का हल्वा गाजर का हल्वा बनाने के लिए मैंने लिया है डेली कैरेट्स वन केजी तो शुरू करते हैं गाजर का हल्वा बनाना पहले हम कैरेट्स को धो लेंगे, फिर पील करके ग्रेट करेंगे विंटर में डेली गाजर आसानी से मिल जाते हैं हम डेली कैरेट्स ही यूज करेंगे क्यूंकि ये जूसी और स्वीट होते हैं और इससे हल्वे का कलर भी बहुत अच्छा आता है रेग्यूलर कैरेट्स से भी बना सकते हैं पर उससे हल्वे का टेस्ट थोड़ा अलग होता है एक कड़ाई लेंगे उसमें टू टेबल स्पून गी डालेंगे गी थोड़ा गरम होते ही ग्रेट किया हुआ कैरेट्स डाल देंगे रिखी के साथ मिक्स करते जाएंगे हमें कैरेट्स को मिक्स करते जाना है घी के साथ गाजर को घी में भून लेना है 18-20 मिनिट्स फ्लेम को मीडियम रखना है जैसे ही गाजर घी के साथ मिक्स होता है गाजर का कलर चेंज होने लगता है रेद से ओरेंज आप देख सकते हैं कैरेट धीरे धीरे सॉफ्ट हो रहा है गाजर को 20 मिनिट्स भूनने के बाद हम कवर करके 20 मिनिट्स लो फ्लेम पे पकाएंगे 20 मिनिट्स के बाद देखिए गाजर का वॉलियूम कम हो गई है क्यूंकि गाजर सॉफ्ट हो गई है इसलिए इसकी क्वांटिटी भी कम हो गई है अभी गाजर को हम दो मिनिट हाई फ्लेम पे भूनेंगे दो मिनिट भूनने के बाद इसमें हम डालेंगे दूद मैंने लिया है 250 ml फुल क्रीम मिल्क 1-2 मिनिट तक इसको मिलाएंगे फिर डालेंगे इलाइची 5-6 मैंने इसको क्रश कर लिया है आप चाहे तो इलाइची पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं 4-5 मिनिट तक पकाएंगे फ्लेम को लो मीडियम रखेंगे और फिर इसको कवर कर देंगे 10 मिनिट के बाद चेक करेंगे और स्टर करेंगे वरना हलवा कड़ाई से चिपक जाएगे फिर से इसको कवर कर देंगे और पकाएंगे 10 मिनिट के लिए फ्लेम को अभी भी लो ही रखेंगे 10 मिनिट होने के बाद देखिए गाजर कितना सौफ्ट और मुशी हो गया है अभी हम डालेंगे कंडेंस्ट मिल्क मेरी अडवाईज है ये कि आप गाजर का हलवा बनाने के लिए कंडेंस्ट मिल्क या फिर खोए का इस्तमाल कीजिए इससे हलवा और स्वादिष्ट बनती है और वैसे भी थोड़ी ना हम हलवा रोज रोज बनाते हैं कंडेंस्ट मिल्क को हलवे के साथ मिक्स करके 10 मिनिट तक पकाएंगे फ्लेम को लो मीडियम रखेंगे फिर डालेंगे किश्मिश और चौप्ट बदाम मैंने यूज किया है आमन्स, पिस्टैशियो और कैश्यू सारे ड्राइफ फ्रूट्स को मैंने छोटे छोटे टुकडों में चौप कर लिया है ड्राइफ फ्रूट्स को हल्वे के साथ अच्छे से मिलाएंगे तो तयार हो गई स्वादिष्ट काजर का हल्वा सल्दी में गरम गरम हल्वे का मजा लेजिए यह बेख भूट्स को । अजियो आफ लिए टो लेंटी जान रिट लॉट्स को लगार लॉट्स को बादिए अच्छे लॉट्ट लिए अंग्छे लॉट्स को लॉट्स दिए behavior झाल झाल